नमस्कार, मैं डॉक्टर आरती दहिया। चलिए जानते हैं श्रावण पूर्णिमा पे कौन सा ऐसा विशेष काम किया जाए कि हमारा चन्द्रमा ग्रह बहुत स्ट्रांग हो जाए। यूँ तो पूरा सावन मास ही भगवान शिव को अर्पित है, जो कि इनडायरेक्टली चन्द्रमा से कनेक्टेड है। यानी कि हम चन्द्रमा को ठीक करने के लिए पूरा श्रावण मास अगर कोई उपाय करें तो बहुत सुपर्ब रिजल्ट आते हैं। लेकिन किसी भी कारण से यदि आपसे चूक हो गई है और आप कोई उपाय नहीं कर पाए या आप और स्ट्रॉन्ग करने के लिए और फर्दर उपाय करना चाहते हैं तो श्रावण की पूर्णिमा सबसे बेस्ट डे रहता है कोई भी नियम को शुरू करने के लिए। सो अगर हम चन्द्रमा की किसी भी स्ट्रेंथ को बढ़ाना चाहें तो हम नहीं जानते हमारे ग्रहों की क्या पोजीशन है। एक नॉर्मल आदमी को अगर मैं बोलूं कि आपके चन्द्रमा कहीं पीड़ित हो सकता है या कोई नीच का कहीं होके बैठ सकता है या कोई क्रूर ग्रह उस पर दृष्टि डाल सकता है, तो उसको ये चीज़ समझ नहीं आएगी। तो उसके लिए मैं सरल भाषा में उसको सिम्टम्स बताऊंगी कि यदि आपकी कुंडली में कोई डिप्रेशन का स्टेट बन रहा हो, यानी कि आप कोई बहुत ज़्यादा डिप्रेसिव स्टेट से गुजर रहे हो, आपको मानसिक तनाव रहता हो, आप इमोशनली बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटल हों या आप बहुत जल्दी इमोशनल हो जाते हों, या आपके पास लिक्विडिटी ऑफ फंड थोड़ा कम रहता हो, यानी कि धन का थोड़ा सा अभाव रहता हो, तो अगर इस तरह की सिचुएशंस हैं तो मान के चलिए जो मैंने आपको कुंडली में चन्द्रमा की पोजीशन बताई है, कोई ना कोई यहाँ पे ज़रूर सेट बैठती होगी। अब अगर आप एक नॉर्मल इंसान हैं, आप ज्योतिष फील्ड से कोई संबंध नहीं रखते, तो आपके लिए अपने चन्द्रमा को ठीक करना बहुत चैलेंजिंग हो जाएगा। और चन्द्रमा एक ऐसा ग्रह है जिसको बिना ठीक किए आप जीवन अच्छे से जी ही नहीं सकते, क्योंकि ये मन का कारक है, ये धन का कारक है। जब ये दोनों चीज़ें हमारे पास अच्छी नहीं होंगी, पर्याप्त नहीं होंगी, तो हमारी लाइफ कभी भी अच्छी नहीं हो सकती। तो अपने जीवन को बहुत बेहतर या जीवन को सामान्य बेहतर बनाने के लिए हमें इन चीज़ों का सहारा लेना पड़ेगा, हमें इसको उपाय के माध्यम से ठीक करना पड़ेगा। तो अब जो आगामी पूर्णिमा है, जो कि 22 अगस्त को है, राखी के दिन ये पूर्णिमा है, उस दिन आपको करना क्या है, आपको एक लोटा जल लेना है। आप स्टील का या चांदी का लोटा लीजिएगा, that will be the best option. उसके अंदर आपको थोड़ा सा कच्चा दूध मिलाना है, कोई सा भी मिल्क आप ले सकते हैं, थोड़ा सा गंगा जल मिलाना है, थोड़ा सा आपको नॉर्मल टैप वाटर मिलाना है, बीच में थोड़े से काले तिल डालने हैं, थोड़ी सी शक्कर डालनी है, थोड़ा सा गुड़ डालना है और कुछ अनार के दाने डालने हैं। इसके अंदर आप 5 साबुत लौंग डालिए और 2 साबुत सुपारी डालिए। आपने करना क्या है, लोटे को बहुत अच्छे से ऐसे होल्ड करके और ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय करते हुए बिल्कुल एक धार बनाते हुए इस जल को शिवलिंग के बिल्कुल टॉप पे डालना है।
वहाँ पे आप जैसे ही इसको धीरे धीरे डालेंगे और मन में आँख बंद करके सिमरन करते रहेंगे ओम नमः शिवाय का, आप देखेंगे कि आपके अंदर एनर्जीज कितनी डेवलप होनी शुरू हो जाएंगी। आप अंदर से कितना अच्छा और हैप्पी फील करना शुरू कर देंगे। जब ये जल ख़त्म हो जाए लोटे का, तो आपने क्या करना है, एक कटोरी में थोड़ा सा नॉर्मल जो आपका घी हो, यानी कि उसकी स्टेट आपने चेंज नहीं करनी, उसको पिघालना नहीं है, हीट नहीं देनी, जैसे भी है वो आधी कटोरी आप घी ले लीजिए और फिर जहाँ पे आपने जल चढ़ाया था वहीं पे उस घी को डाल दीजिए और ओम नमः शिवाय अगेन चैंट करते रहिए। पूरे प्रोसेस आप कोई बात मत कीजिए, किसी को देखिए मत, सिर्फ ओम नमः शिवाय का सिमरन करते रहिए मन ही मन। उसके बाद आपने क्या करना है, एक शुद्ध लोटा जल लेके और वो जो घी आपने चढ़ाया था उसको अच्छे से स्वच्छ कर दीजिए। फिर किसी साफ कपड़े से उसको पोंछ दीजिए। उसके बाद आपने एक 5 रुपये का सिक्का शिवलिंग के ऊपर रखना है। थोड़े से अक्षत यानी कि साबुत चावल जो होते हैं पूजा में, जो खंडित चावल यूज़ नहीं करते, साबुत चावल यूज़ किए जाते हैं, वो आप उस पर थोड़े से रखिए। उसके बाद आपको सफ़ेद चंदन, या तो आपके पास पाउडर है तो पाउडर ले लीजिए, नहीं तो कुछ घिस के भी पाउडर, वो चंदन स्टिक अवेलेबल होती है, वो घिस के भी आप चढ़ा सकते हैं। उसके बाद आपको चमेली चंपा का थोड़ा सा इत्र चढ़ाना है। उसके बाद आपको हाथ जोड़ के भोलेनाथ से बस यही प्रेयर करनी है कि किसी भी कारण से मेरी अगर कुंडली का ये ग्रह चंद्रमा ग्रह अच्छा रिजल्ट नहीं दे रहा, तो मेरी आज आपसे प्रार्थना है कि मैं यथाशक्ति इस चीज़ को करूँगा, इस जो नियम को फॉलो करूँगा। आप प्लीज़ मेरी कुंडली के इस ग्रह को स्ट्रॉन्ग कीजिए और मेरी लाइफ को एबेंडेंस और हैप्पीनेस प्रोवाइड कीजिए। और वहाँ से लेके, यानी कि उस दिन से लेके, या तो आप इसको 11 सोमवार एटलीस्ट मिनिमम 11 सोमवार कीजिए, नहीं तो 11 पूर्णिमा कीजिए, तो आपकी पूरे साल की पूर्णिमा कवर हो जाएंगी। आप देखिएगा विद इन 1 ईयर आपकी लाइफ में कितना ट्रांसफॉर्मेशन आता है, आपके फाइनेंशियल स्टेटस में कितना चेंज आता है, आपकी हैप्पीनेस में, आपके घर के एटमॉस्फेयर में कितना चेंज आता है। एंड देखिएगा आप ये फील करेंगे, डेफिनेट आप फील करेंगे चेंज, पॉजिटिविटी डेफिनेटली आपकी ज़िंदगी में एंटर करेगी। लास्ट में मैं एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट बताना चाहूँगी, क्योंकि मैं कहीं ना कहीं हर ग्रह को किसी ना किसी रिश्ते से जोड़ना बहुत पसंद करती हूँ। तो मैं आपको ये कहूँगी, अगर आप अपना चंद्रमा सही करना चाहते हैं तो अपनी माता और अपनी सास के साथ संबंध अच्छे रखिए, उनके आशीर्वाद लेते रहिए, उनको खुश रखिए, उनसे कोई नाराज़गी, कोई द्वेष मत मन में रखिए। देखिएगा आपका चंद्रमा आपको कितने अमेजिंग रिजल्ट देता है। ये वीडियो आपके लिए बहुत वैल्यूएबल साबित होगी, मेरी यही एक कामना है। इसी के साथ नमस्कार।